Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं बताने वाली हूँ एथलेटिक्स में कौन कौन से इवेंट्स होते हैं और कितने इवेंट्स होते हैं। दोस्तों यदि आप Physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की K V S, N V S, L T, T G T, P G T की तैयारी कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू बन सकते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग सब कुछ मैटर पाने के लिए। तो दोस्तों चलिए जानते हैं एथलेटिक्स के बारे में, सभी इवेंट के बारे में। दोस्तों इस टॉपिक से आपके एक या दो क्वेश्चन हर बार पूछा गया है, चाहे के वी एस हो, एन वी एस हो, एल टी हो, टी जी टी, पी जी टी हो, आप कोई भी पेपर उठा के देख सकते हैं, एक या दो क्वेश्चन इस टॉपिक से अवश्य पूछा गया है। तो दोस्तों एथलेटिक्स, जैसा कि इसको खेलों की रानी भी कहा जाता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं खेलों की माता यानी मदर ऑफ स्पोर्ट्स जिम्नास्टिक को बोला जाता है और खेलों की रानी क्वीन ऑफ स्पोर्ट्स एथलेटिक्स को बोला जाता है। तो एथलेटिक्स में कुल छब्बीस इवेंट्स होते हैं, यानी एथलेटिक्स में दो events track and field events होते हैं, जिसमें track and field के सभी इवेंटों को मिला करके कुल छब्बीस इवेंट्स होते हैं। इसको आप याद रखिएगा। ट्रैक इवेंट्स के अंतर्गत जैसे कि ट्रैक इवेंट्स जो है वो ट्रैक पर होता है। जैसा कि आपको पता है कि ट्रैक चार सौ मीटर एंड दो सौ मीटर का होता है, तो इस रूप में चार सौ मीटर ट्रैक को रखा गया है। तो कई बार पूछा जाता है कि कितने मीटर का स्टैंडर्ड ट्रैक होता है, तो चार सौ मीटर का होता है। अब जानते हैं track and field के अंतर्गत कौन कौन से इवेंट्स आते हैं। तो ट्रैक इवेंट्स के अंतर्गत sprint race, middle distance race यानी मध्यम दूरी की दौड़ें, लॉन्ग डिस्टेंस रेस यानी लंबी दूरी की दौड़ें, ऑब्स्टिकल रेस यानी बाधा दौड़, रिले रेस, ये सब ट्रैक इवेंट्स के अंतर्गत आते हैं। एंड field इवेंट्स के अंतर्गत थ्रोइंग एंड जंपिंग इवेंट्स आता है। अब जानते हैं कि इन सब के अंतर्गत कौन कौन से इवेंट आते हैं। तो स्प्रिंट रेस में तीव्र गति की दौड़ें आती हैं, जिसमें सौ, दो सौ, चार सौ मीटर रेस शामिल है। दोस्तों कई बार पूछा जाता है कि स्प्रिंट रेस में कौन कौन सी दौड़ें शामिल होती हैं, तो सौ, दो सौ, चार सौ मीटर, इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। एंड मिडल डिस्टेंस रेस में आठ सौ मीटर एंड पंद्रह सौ मीटर दौड़ आता है। मिडल डिस्टेंस रेस यानी मध्यम दूरी की दौड़ों को पेस रेस भी कहा जाता है। यानी पेस रेस का मतलब होता है समरूपता, यानी कि जो स्पीड स्टार्टिंग में है वही स्पीड लगभग फिनिशिंग तक रहेगा, ठीक है, इसलिए मिडिल डिस्टेंस रेस को पेस रेस भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन इस प्रकार बन सकता है कि कितने मीटर दौड़ों को पेस रेस कहा जाता है या किस दौड़ को पेस रेस कहा जाता है, तो आठ सौ पंद्रह सौ मीटर दौड़ को पेस रेस कहा जाता है, या आप इस तरह से बोल सकते हैं कि मिडिल डिस्टेंस रेस को पेस रेस बोला जाता है।
एंड लॉन्ग डिस्टेंस रेस यानी लंबी दूरी की दौड़ों में तीन हज़ार मीटर वुमेन के लिए, पाँच हज़ार मीटर मेन के लिए, दस हज़ार मीटर मेन के लिए, मैराथन बयालीस मैराथन दौड़ जो बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर यानी छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज का होता है। एंड बीस किलोमीटर वॉक फीमेल के लिए, पचास किलोमीटर वॉक मेल के लिए एंड पचास किलोमीटर क्रॉस कंट्री दौड़ इसमें शामिल है लॉन्ग डिस्टेंस रेस में। एंड ऑब्स्टिकल रेस में बाधा दौड़ आता है जिसमें एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ मेल फीमेल मेल के लिए होता है, ठीक है। एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ किसके लिए होता है? मेल के लिए होता है। और सौ मीटर बाधा दौड़ वुमेन के लिए होता है, ठीक है। एंड चार सौ मीटर जो बाधा दौड़ होता है मेल फीमेल दोनों के लिए होता है, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड तीन हज़ार मीटर स्टीपल चेज यानी पानी बाधा दौड़ होता है, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, इसमें अट्ठाईस बाधा दौड़ एंड सात वाटर जंप होता है, ठीक है। एंड रिले रेस में चार गुणे सौ मीटर का रिले रेस एंड चार गुणे चार सौ मीटर का रिले रेस होता है। एंड फील्ड इवेंट में थ्रोइंग एंड जंपिंग इवेंट आता है। थ्रोइंग इवेंट्स के अंतर्गत सात फुट यानी गोला फेंक, हैमर थ्रो यानी तार गोला फेंक, डिस्कस थ्रो यानी चक्का फेंक, जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक, ये चार इवेंट्स थ्रोइंग इवेंट्स में आते हैं। एंड चार इवेंट जंपिंग इवेंट में आते हैं। तो जंपिंग इवेंट में शामिल है लॉन्ग जंप यानी लंबी कूद, ट्रिपल जंप जंप यानी त्रिकूद जिसे हाफ स्टेप जंप भी कहा जाता है, एंड तीसरा है हाई जंप, एंड नेक्स्ट है बांस कूद यानी पोल वाल्ट। दोस्तों इस प्रकार एथलेटिक्स में कुल छब्बीस इवेंट्स होते हैं track and field मिला के। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। एथलेटिक्स के बारे में आप कौन कौन से छब्बीस इवेंट्स होते हैं इसके बारे में अच्छे से जान गए होंगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो है वो मैं बताऊंगी कि एथलेटिक्स में दौड़ को स्टार्ट करने की कितनी विधियां हैं, यानी सिटिंग यानी crouch start and standing start के बारे में बताऊंगी। फिर कमांड क्या दिया जाता है स्प्रिंट रेस में और मध्यम या लंबी दूरी की दौड़ों में, फिर फाउल क्या होता है, कितने फाउल होते हैं, एंड स्ट्रेगर क्या होता है, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो रहेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, जो भी इस एग्जाम की तैयारी कर रहा है उन तक भी आप पहुंचाइए, जिससे आपके माध्यम से उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।